अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपके साथ paneer makhni handi बनाने की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। रिसेंटली मैंने चिकन में ये रेसिपी बनाई थी, बहुत फरमाइश आई कि वेज में भी इसी तरह की डिश मैं आपके साथ शेयर करूँ। तो आज मैंने ये डिश पनीर के साथ बनाई है, बहुत ही टेस्टी बनने वाली है। चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें कुछ मसालों को ड्राई रोस्ट कर लेना है। आधा टीस्पून लेंगे साबुत धनिया, आधा टीस्पून लेंगे सफ़ेद ज़ीरा, आधा टीस्पून काली मिर्च लेंगे, चार छोटी इलायची लेंगे और तीन सूखी हुई लाल मिर्च लेंगे। इन मसालों को हमें हल्का सा ड्राई रोस्ट करना है, बस इनकी खुशबू रिलीज़ हो जाए, बस इनको हम थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे और मिक्सी के जार में डालकर इसका एक दरदरा पाउडर तैयार कर लेंगे और इसको एक साइड में रख देंगे। अब एक पैन ले लेंगे, इसमें दो चम्मच तेल गरम कर लेंगे और साथ में इसमें डालेंगे दो चम्मच बटर। लेकिन अगर आपके पास बटर नहीं है तो सिर्फ तेल में ही बना सकते हैं, लेकिन क्योंकि ये paneer makhni handi है तो थोड़ा सा बटर डालेंगे तो टेस्ट एनहेंस हो जाएगा। और बटर डालने के बाद इसको हल्का सा मेल्ट करेंगे, बस ध्यान रखेंगे बटर जले नहीं। और अब हम इसमें आधा कप पिसी हुई प्याज डाल देंगे। एक मीडियम साइज़ की प्याज को मिक्सी के जार में डालकर मैंने फ़ाइन पेस्ट बना लिया है। और प्याज को हमें हल्का सा गुलाबी हो जाने तक फ्राई कर लेना है। तीन से चार मिनट के लिए फ्राई करेंगे, जिससे कि प्याज के अंदर जो मिठास है वो ख़त्म हो जाती है और एक खुशबू भी रिलीज़ हो जाती है प्याज के अंदर। और अब इसमें डाल देंगे दो टीस्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट, एक टीस्पून नमक और आधा टीस्पून सफ़ेद दखनी मिर्च का पाउडर डालेंगे। सफ़ेद दखनी मिर्च नहीं है तो कुटी हुई काली मिर्च डाल लीजिएगा, बहुत फाइन पाउडर मत डालेगा वरना फिर ग्रेवी काली हो जाएगी। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा पानी और इसको भून लेते हैं जब तक अदरक लहसुन की जो कच्ची स्मेल है वो ख़त्म नहीं हो जाती है। तो बस डेढ़ से दो मिनट के लिए हम इसको भूनेंगे। अब हमने जो स्पाइस मिक्स तैयार किया है वो हमें इसमें डाल देना है। देखिए मैंने इसको दरदरा ही पीसा है, बहुत फाइन नहीं पीसा है। और इसको भी अच्छी तरह से मिला देंगे, बस तीस चालीस सेकंड के लिए इसको भी भून लेते हैं। अब इसमें डाल देंगे दही। तो ये आधा कप सादा दही है, बहुत खट्टा भी नहीं है और मीठा भी नहीं है। और बस इसको भी भून लेते हैं, तब तक भून लेते हैं जब तक जो तेल है वो दोबारा से सरफेस पर नहीं आने लगता है। तो यहाँ पर दही भुन चुका है और तेल ऊज़ आउट होने लगा है। अब हमें इसमें दस से बारह काजुओं का पेस्ट डाल देना है और एक से डेढ़ मिनट के लिए काजू के पेस्ट के साथ भी हमें इसको भून लेना है। एक से डेढ़ मिनट भूनने के बाद अब हम इसमें दो चम्मच डाल देंगे fresh cream या फिर दूध के ऊपर जमी हुई मलाई का भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको भी खूब अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये हमारी एकदम स्मूथ सी बहुत ही ज़बरदस्त सी ग्रेवी बनकर तैयार हो गई है। तो अब हमें डालना है इसके अंदर पनीर। तो ये 250 ग्राम पनीर है जिसको कि ट्रायंगुलर मैंने काटा है, आप क्यूब्स में भी काट सकते हैं। और यहाँ पर पनीर को मैंने तला नहीं है, आप चाहें तो इसको तल कर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसमें आधा टीस्पून गरम मसाले का पाउडर और एक टीस्पून डाल देंगे kasuri methi और मिला देंगे इसको अच्छी तरह से। अब इसमें बहुत हल्की सी ग्रेवी बना लेंगे। तो बस तीन से चार चम्मच पानी डालेंगे। मिक्सी के जार को मैंने खंगाल दिया था जिसमें मैंने काजू पीसे थे क्योंकि उसमें काफ़ी पेस्ट लगा हुआ था, तो चार चम्मच पानी मैंने इसमें डाल दिया है। मिला देंगे इसको और अब इसको ढक कर पका लेंगे छः से सात मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर।
तो यहाँ पर बिल्कुल धीमी आंच पर मैंने इसको छः से सात मिनट के लिए पका लिया है और यहाँ पर हमारी Paneer Makhni Handi बनकर तैयार है। गैस की फ्लेम को हमें बंद कर देना है। आप चाहें तो इसको इसी पॉइंट पर सर्व कर सकते हैं, लेकिन इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा इन्हांस करने के लिए इसमें हम लगा देंगे एक बहुत ही मज़े का तड़का। तो एक से दो चम्मच तेल गरम कर लेंगे और इसमें आधा टमाटर बीज निकाल कर डाल देंगे, थोड़ी सी शिमला मिर्च, जूलियन कटी हुई अदरक और दो तीन हरी मिर्च जिनको कि बीच से स्लेट कर लिया डाल देते हैं और इनको फ्राई कर लेंगे जब तक ये थोड़ी सी सॉफ्ट नहीं हो जाती हैं। बस हल्का सा इनको सॉफ्ट करेंगे, क्रंच बनाए रखना है इसका। तीन चार मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर शिमला मिर्च और टमाटर वगैरह हल्के से फ्राई हो चुके हैं। तो बस इसी तरह से हमें इनको फ्राई करना है। अब हमें ये तैयार किया हुआ तड़का पोर कर देना है अपनी तैयार की हुई Paneer Makhni Handi पर। इसको डालते ही इसका टेस्ट ना दुगना हो जाएगा और लुक भी और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाएगा और भी ज़्यादा प्रेजेंटेबल लगने लगेगा। बस इसको एक मिक्स दे देंगे। सुपर डिलीशियस, बहुत टेस्टी हमारी Paneer Makhni Handi बनकर तैयार है, जो कि बहुत ही टेस्टी बनी है। मैंने यहाँ पर पनीर का इस्तेमाल किया है, लेकिन आप चाहें तो उबले हुए अंडे फ्राई करके इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं पनीर की जगह पर। तो एक ही ग्रेवी में कई तरह के आप वेरिएशंस कर सकते हैं। चिकन में मैं ये रेसिपी आपको ऑलरेडी दे चुकी हूँ, जिसका लिंक मैं दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगर आप इसको चिकन में बनाना चाहते हैं। अब मैंने इसमें थोड़े से हरे धनिया के पत्ते डाल दिए हैं, मिला देंगे इसको और बहुत ही यमी, बहुत ही टेस्टी हमारी डिश बनकर रेडी है। तो चलिए अब इसको हम सर्व कर लेते हैं। निहायत ही आला किस्म की हमारी ये डिश बनकर तैयार हुई है। बहुत ही डिफरेंट है, जो और हम वाइट ग्रेवीज़ बनाते हैं ना, ये उससे बहुत डिफरेंट है, बहुत ही मुख्तलिफ है, टेस्ट सुपर डिलीशियस है। आप खाएंगे तो बस आप अपनी उंगलियां चाटते रह जाएंगे, इतनी टेस्टी बनती है। तो ट्राई कीजिए रेसिपी और मुझको अपने फीडबैक्स भी ज़रूर दे दीजिएगा कैसे बनकर तैयार हुई आपकी Paneer Makhni Handi। आप इसको पराठे से, नान से, कुलचे से या फिर तंदूरी रोटी से, चपाती रोटी से सर्व करें, बहुत अच्छी लगती है। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बिना सब्सक्राइब किए मत जाइएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।